दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल tec civil में। दोस्तों कुछ दिन पहले मैं एक वीडियो आपको दिखाया था जिसमें मैं आपको बताया था कि अगर आपका छत का हाइट ज़्यादा है, जैसे कि एक तेरह से चौदह फीट हाइट पे एक छत डाला जा रहा था एक नए साइट पे, तो वहाँ किया क्या गया था कि पीछे का जो bathroom और जो एक कमरा का जो छत था वो आठ फीट के हाइट पे डाल दिया गया था और ऊपर का जो पाँच से छः फीट का मतलब जो पूरा जो छत डाला जा रहा था एक साथ, उसके बीच में पाँच से छः फीट का जो जगह मिल रहा था उसको store के लिए यहाँ पे तैयार किया जा रहा था कि वो जो पाँच से छः फीट का जो जगह मिलेगा उसमें घर का बहुत जितना भी एक्स्ट्रा सामान होता है वो उसमें रखा जाएगा। तो वो जो store बनाते हैं, जो हम छत डालते हैं, तो एक होता है कि छोटा एरिया में छत डालना, तो उसका प्रोसेस क्या होता है कि उसमें बीम की ज़रूरत नहीं होती है, डायरेक्ट कॉलम टू कॉलम वहाँ सरिया काट के फिर उसमें फंसा के या दीवार में फंसा के या ढाल दिया जाता है, क्योंकि उस पर ज़्यादा लोड नहीं होता। लेकिन यहाँ क्या है कि एक कमरा जो आप यहाँ पे बारह बाई चौदह का कमरा, फिर एक टॉयलेट, दो toilet ke upar आप पूरा छत डाल रहे हैं, यानी कि लगभग ये जो छत का दूरी है ये लगभग तीस बाई बीस का यहाँ पे छः सौ स्क्वायर फीट में आप छत डाल रहे हैं। और जो छत का सरिया इसमें बांधा गया है, आज मैं वही इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि उसका कितना गलत तरीके से बांधा गया है। अगर आप store बनाते हैं तो वो भी एक तरीके से आप छत डाल रहे हैं, उस पर भी आपको लोड डालना है। और नॉर्मली अगर आप छत बनाते हैं तो उसमें भी काफ़ी अच्छे से हमें सरिया बांधना होता है ताकि हमारा छत का जो लोड है वो हमारे बीम पे और कॉलम पे चला जाए। लेकिन यहाँ मैं आपको दिखा रहा हूँ, जैसे यहाँ सरिया आप देख रहे हैं कि ऊपर बांधा हुआ है, ये कितने गलत तरीके से बांधा हुआ है। यहाँ आप देख सकते हैं कि अगर देखिए, अगर इस तरह का आपको कोई भी काम कराना है तो सबसे पहले आपके पास प्लानिंग होनी चाहिए। तो यहाँ पे कोई प्लानिंग नहीं है। अगर इनके पास प्लानिंग होता तो ये क्या करते, जहाँ से इनको जितना store का छत डालना था वहाँ वहाँ कम से कम ये बीम जो है कनेक्ट करवा देते एक को, एक कॉलम से दूसरे कॉलम तक, या कॉलम जहाँ पे ये काट रखे हैं जैसा आप देख रहे हैं वहाँ पे ये पहले से सरिया छुड़वा के चलते, जिससे कि इनका जो ये store का ये जो छत का जो सरिया है उसमें जाके बंध जाता। और फिर ये साइड साइड से जहाँ पे ये आप देख रहे हैं कि दीवार कटवा के उसमें सरिया होल्ड करवा रहे हैं। एक तो इतना बड़ा छत आप सिर्फ दीवार पे और कॉलम का थोड़ा सा आप देख सकते हैं एक से दो इंच कॉलम को काट के उसमें सरिया टिका दिया गया है। क्या ये इतना बड़ा जो छत है वो सिर्फ इतना से लोड ले लेगा? दोस्तों मैं कहता हूँ ये बिल्कुल गलत काम है, ऐसा आपको कभी नहीं करना है। जब आपके पास पहले से प्लानिंग होता तो जहाँ पे जिस लेवल पे आपका ये छत आ रहा है उस लेवल पे आपको कॉलम से वहाँ पे सरिया छुड़वा देना चाहिए था, या ऐसा करना चाहिए था कि उसी लेवल में पहले आपको बीम डलवा देना चाहिए था। जितना भी छत का सरिया चारों साइड से दीवार में और पिलर में हमारा निकल रहा है वहाँ पे आपको एक नहीं तो अगर आप नौ बाई नौ इंच का नहीं डलवाते तो कम से कम नौ बाई छः इंच का इस एक लेंटल बीम जैसा होता है वैसे आपको सब डलवा के इस छत को टाई कर देना चाहिए था। फिर उसके बाद इस सरिया को एक एक एंड से दूसरे एंड पे फंसाना चाहिए था। अब जैसा आप देख रहे हैं कि यहाँ पे सिर्फ जो सरिया दिया गया है, ये एक दीवार काट काट के यहाँ पे चार चार इंच का और उसमें यहाँ पे घुसा दिया गया है, या कॉलम जो है कॉलम देख सकते हैं थोड़ा सा काट के उसमें डाल दिया गया है। तो मैं कहता हूँ कि ये इस तरह की गलती आप कभी ना करें। अब यहाँ देख रहे हैं कि इसमें ना ही कोई कॉलम से कनेक्शन है, ना ही एक दूसरे का बीम से कोई कनेक्टेड है। हाँ, सिर्फ इसमें आप देख सकते हैं कि बीच-बीच में लोड को डिवाइड करने के लिए यहाँ 16 mm का और 20 mm का चार चार सरिया स्टील इसमें, जिसको हम कंसील्ड बीम बोलते हैं, उसके तरीके से यहाँ पे डाल दिया गया है। तो वो लोड को कितना डिस्ट्रीब्यूट करेगा, वो लोड को तो वहीं के वहीं रख रहा है। ऐसा तो नहीं है कि साइड में या बीच में बीम आ रहा है जिससे कि वो उस पर ट्रांसफ़र कर रहा हो या कॉलम पे ट्रांसफ़र कर रहा हो। तो ये बहुत बड़ी गलती है, ऐसी गलती आपको नहीं करनी है। एक और गलती ये की गई है कि जब कॉलम काट दिया गया है तो आप देख रहे हैं कि अब इस पर ये दो मंजिल तीन मंजिल का ऊपर मकान बनाएंगे तो कॉलम का वहीं मजबूती ख़त्म हो जा रहा है। तो ऐसा गलती तो आपको कभी करना ही नहीं है कि कॉलम हम ड्रिल कर दे रहे हैं या कॉलम वहाँ तीन इंची दो इंची तक काट दे रहे हैं, कॉलम को वहाँ पे मजबूती जो है वो ख़त्म कर दे रहे हैं। और एक इसमें और तरीका आप देख सकते हैं कि जो इसमें जाल बांधा गया है वो जाल यहाँ पे 10 mm का सरिया का जो बनाया गया है यहाँ पे, तो जाल सिंगल यहाँ पे जाल दिया गया है। तो ठीक है, यहाँ पे सिंगल जो जाल दिया गया है तो उसके लिए भी इनको करना क्या था कि यहाँ साइड साइड में इनको बीम बना के और फिर उस बीम से बीम पे इस सब जाल को कनेक्ट करना था।